गूनुजा नाम के एक लेजन रहते थे। गूनुजा बस एक आदमी नहीं थे। वो एक संस्था थे। बुद्धि और ज्ञान के प्रतीक जो समय से परे थे। गाम के हर कोने में उनकी उपस्थिती महसूस होती थी। जहां उनकी कहानिया सुनाई जाती थी। बार बार हर ब से जटल समस्याओं को भी आसानी से सुलजा सकता था। गूनुजा के किस्से मैथिली संस्कृती के ताने बाने में गहराई से बुने हुए हैं। जो उनकी स्थाई विरासत का प्रमाण है। उन्हें एक लोक नायक के रूत में मनाया जाता है। उनका नाम सम्मान और जो अपनी तेज बुद्धि और अद्वितिय ग्यान से सबसे ताकतवर को मात दे देता है। गौनुजा की कहानिया केवल मनोरंजक नहीं है। वो बहुमूले जीवन सीख प्रदान करते हैं। हमें याद दिलाते हैं कि बुद्धि मत्ता और एक अच्छा दिल सबसे जीवित हैं। उनकी कहानियों को सुनने वाले सभी लोगों के लिए आशा और ग्यान की किरण। मैंने दुनिया घूमी है, अनगिनत अजूबे देखे हैं और सबसे जटिल पहेलियों को सुलजाया है। मुझे एक ऐसा आदमी दिखाओ जो मेरी बुद्धि से मेल खा सके और मैं उसे एक हजार सोने के सिक्कों से पुरस्कृत करूँगा। ग्रामीन व्यापारी की हार न मानने की प्रतिष्ठा को जानते हुए चुनौती स्वीकार करने से हिचकिचा रहे थे। तभी गोनुजा जो एक बर्गत के पेड़ के नीचे आराम कर रहे थे ने अभिमानी व्यापारी को विनम्रता का पाठ पढ़ाने का फैसला किया। अपनी आखों में चमक लिए गोनुजा जो अपनी बुद्धी और चतुराई के लिए जाने जाते थे व्यापारी के पास पहुँचे। क्रिकेट के मैदान पर सूरज तेज जमक रहा था और खिलाडी बहुत खुश थे। गोनुजा ने व्यापारी से पूछा, मैंने सुना है कि आप बहुत बुद्धिमान व्यक्ती हैं, तो मुझे बताइए, अगर आप एक भूखे बाग के साथ एक गहरे कुए में फंस जाएं तो आप क्या करेंगे। व्यापारी जो अपनी बुद्धि और तेज सोच के लिए जाना जाता था, अचानक आई इस चुनौती से हत्प्रभ रह गया। उसने इस सवाल पर गहराई से विचार किया, उसका दिमाग कोई न कोई उपाय खोजने के लिए दौर रहा था। अपनी दाढ़ी को सोच समझ कर सहलाते हुए व्यापारी ने विभिन संभावनाओं पर विचार किया, सवाल वाकई पेचीदा था और वह एक चालाग जवाब देना चाहता था। एक पल की खामोशी के बाद उसने पूरे विश्वास के साथ घोशना की, मैं अपने खंजर से उस जानवर को मार डालूँगा और फिर उसकी पीट को एक सीड़ी की तरह इस्तिमाल करके बाहर चड़ जाओंगा। गुणू जाइस जवाब पर हंस पड़े। एक सरल उपाए, उन्होंने कहा, लेकिन मुझे बताओ, आपको कुई में खंजर और बाख कहा मिलेगा। सुनने के लिए एकठा हुए ग्रामीन हंसी में फूट पड़े। उन्होंने व्यापारी के उपाए की बेरुखी को और स्थिती को बहुत मनोरंजक पाया। हंसी पूरे मैदान में फैल गई। हर कोई कहानी में आये इस चतुर मोड का आनंद ले रहा था। व्यापारी जिसे अपने जवाब पर इतना भरोसा था, अब खुद को नेकनियत से चिढ़ाने का पात्र पाया। व्यापारी शर्म से उसका चेहरा लाल हो गया। उसने महसूस किया कि उसे मात दे दी गई है। उसने बुद्धिमान दिखने पर इतना ध्यान के इंद्रित किया था कि वह स्थिती के सरल तर्क की अंदेखी कर गया था। उस खशन उसने एक बहु मूनले सबक सीखा। कभी-कभी सबसे सरल प गोनुजा ने अपने निहत्थे हास्य से अहंकार की मूर्खता को उजागर किया था। उन्होंने गुस्से से भरे व्यापारी की ओर रुक किया और कहा सच्ची बुद्धि अपने ग्यान का घमंड करने में नहीं बलकि उसका बुद्धिमानी से उप्योग करने में है। व ग्यान और विनम्रता के साथ लागू करने के बारे में थी। उस व्यापारी के लिए जिसने एक हजार सोने के सिक्के देने का वादा किया था। उसके मुकाबले उस दिन उसे जो ग्यान प्राप्थ हुआ था। वह बहुत बड़ा था। उस दिन से व्यापारी ने अपना गोनुजा की कहानियां सदियों से गूंज रही हैं, मिधिला के आंगनों में बार बार सुनाई जाती है ये कहानियां पीधी दर पीधी चलिया रही हैं और समुदाय की मौखिक परंपरा का एक चैरिष्ट हिस्सा बन गई है उनके किस्से केबल मनोरंजन से कहीं अधिक हैं विक्षेत्र की सम्रिध सांस्कृतिक विरासत, बुध्धी और ज्यान पर जोर देने का प्रतिविंब है हर कहानी एक सबक देती है, एक मैतिकता जो श्रोताओं के साथ गूंजती है, चाहे वो जवान हो या बूढ है गोनुजा की विरासत उनके चतुर उपाख्यानों से कहीं आगे तक फैली हुई है उनका प्रभाव मिधिला के लोग जिस तरह से जीवन जीते हैं, उसमें हास्से और बुध्धिमत्ता के मिश्रन के साथ देखा जा सकता है वो मिधिला की भावना का प्रतीक है, एक ऐसा क्षेत्र जो अपनी बौध्धिक कुशल्ता और हास्से और ग्यान के अनूठे मिश्रन के लिए जाना जाता है उनकी कहानियों में लोगों को एक साथ लाने, समुदाय की भावना और साजा पहचान को बढ़ावा देने का एक तरीका है उनकी कहानिया केवल राजाओं और राणियों या भव्यकार नामों के बारे में नहीं है वे आम लोगों के जीवन में उतरते हैं, उनके संघर्षों और जीत पर प्रकाश डालते हैं वे रोज मर्रा की जिंदगी के बारे में हैं, चुनोतियों को बुद्धी और अच्छे दिल से मात देने के बारे में हैं ये किस्से हमें सिखाते हैं, कि स्थिती कितनी भी कठिन क्यों न हो, चतुराई और दया से इसे दूर करने का एक रास्ता हमेशा होता है ये उनकी कहानियों को आज भी प्रासंगिक बनाता है, हमें याद दिलाता है कि बुद्धिमत्ता और हास्य कालातीत कुन है गोनुजा की कहानिया प्रेरित और मनोरंजन करती रहती है ये साबित करती हैं कि हंसी वास्तव में एक ऐसी विरासत है जिसे संजो कर रखा जाना चाहिए भाग छेह, मिथिला के दिलों में गोनुजा गोनुजा के किस्से इस क्षेत्र के रोजमर्रा के जीवन के ताने बाने में बुने हुए हैं दादियां अपनी कहानियां अपने पोते पोतियों को सुनाती हैं और विद्वान उनकी मजाकियां टिपणियों को उद्रित करते हैं हर जगह उनकी उपस्थिती महसूस होती है। उनकी कहानियों को अक्सर लोक नाटकों में दिखाया जाता है और त्योहारों के दौरान मनाया जाता है। मिथिला चित्रकला की जीवन्त परंपरा अक्सर गोनुजा के जीवन के द्रिश्यों को दर्शाती है, जो क्षेत्र की सांस्कृतिक विरासत में उनके स्थान को और मजबूत करती है। गोनुजा की विरासत कहानी कहने की शक्ति का प्रमान है। उनके किस्सों ने न केवल पीडियों का मनोरंजन किया है, बलकि महत्वपूर्ण जीवन सबक भी सिखाया है। यह साबित करते हुए कि बुध्धी और ज्ञान वास्तव में काला तीत है। गोनुजा की कहानियां मानव स्वभाव में बहुमूल्य अंतरद्रिष्टि प्रदान करती हैं। वे हमें सिखाते हैं कि सच्ची बुध्धी विनम्रता और अच्छे दिल से अपने ज्ञान का बुध्धिमानी से उप्योग करने में है। उनके किस्से चुनौतियों से पार पाने के लिए त्वरित सोच, अनुकूलन ख्षमता और हास्से के उप्योग के महत्व पर प्रकाश डालते हैं। गोनुजा की विरासत एक अनुसमारक के रूप में कार्य करती है कि सबसे जटिल समस्याओं को भी थोड़ी सी बुध्धी और धेर सारे सामान्य ज्ञान से हल किया जा सकता है। पीड़ी दर पीड़ी चली आ रही उनकी कहानियां प्रेवित और मनोरंजन करती रहती हैं। हमें याद दिलाती हैं कि हंसी और सीखना साथ साथ चल सकते हैं। भाग आठ एक काला तीत कहानी गोनुजा की कहानी बुध्धी और ज्ञान की शक्ति का प्रमान है। ज्ञान और एक अच्छी हंसी की शक्ति को अपनाने के लिए प्रेड़ित करती रहेगी। मिधिला के सांस्कृतिक ताने बाने में बुनी गई उनकी कहानियां हमेशा के लिए एक अच्छी कहानी की काला तीत्ता का प्रमान रहेंगी। जो अच्छी तरह से कही गई